तो राइट now मैं डिस्कस कर रहा हूँ revision calorimetry, right, and thermal expansion, JEE NEET 11physics। तो अभी प्रेजेंटली हम लोग Calorimetry की बात करेंगे। Calorimetry में तुम क्या करते हो, हीट मेजर करते हो, ठीक है। और इसमें तुम्हें क्या है कि हीट मेजर्ड में आपको, आप लोग को ऑलरेडी पता है कि हीट जो होता है ये एक्चुअली क्या है, form of energy in the transit है, ठीक है, due to the temperature difference from one body to another body. जैसे कि मान लो ये कोई बॉडी है ए और बी, ये टी वन है, टी टू है। अगर टी वन तुम्हारा ग्रेटर देन टी टू होगा तो हीट ट्रांसफर होगा, ठीक है। मतलब ये आपका दो तीन मेथड्स होता है जिसमें हीट ट्रांसफर आपका कंडक्शन, कंडक्शंस में तो ये टच का नीड होगा, रेडिएशंस में आपका बिना टच का भी हो जाएगा, तो ये होता है। तो इसमें तुम्हारा हीट मेजर होता है। इसमें हीट की जो यूनिट होती है वो आपका जूल होता है, एसआई यूनिट। कैलोरी भी अदर यूनिट में आता है, वन कैलोरी। और ये वन कैलोरी इज इक्वल टू बोलो कितना, 4.18 जूल, राइट, 4.18 जूल। ये जो मैकेनिकल इक्विवेलेंट ऑफ हीट भी इसमें डिफाइन करते हो तुम, mechanical equivalent of the heat, right. तो इसमें क्या होता है, W is equal to J H होता है, W is equal to J H होता है। ये आपका कांस्टेंट है और ये जे का जो वैल्यू होगा इसमें आपका जूल 4.18 जूल, अ, पर कैलोरी, राइट, जूल पर कैलोरी। एक्चुअली डब्लू क्या है, ये मतलब वर्क डन है, ठीक है ना, वर्क डन, अ, नीडेड टू, अ, मतलब व्हाट, ऐसा बोल सकते हैं कि ये आपका वर्क डन है। क्या है ये, वर्क डन है, work done needed to, uh, raise the temperature of any body, raise the, uh, temperature of any body, ठीक है, as same, as same as by, uh, heat H, heat amount H, ठीक है। मतलब एच अमाउंट के हीट से जितना आपका टेम्परेचर रेज होता है उतना ही आपका टेम्परेचर इसमें रेज होगा, ठीक है। तो इसको हम लोग, अ, J is equal to W by H, ये कांस्टेंट होता है, ठीक है। डब्लू, ये जे का वैल्यू आपका 4.18 जूल पर कैलोरी, राइट, और W directly proportional to A, ठीक है ना। तो ये हो गया। उसके बाद तुम्हें और भी कुछ कुछ जैसे स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, ये सब तो तुम्हें, अ, आइडिया होगा। अ, S is equal to delta Q M delta T, अ, ये क्या बोलते हैं आपको, delta Q is equal to M S delta T. जब टेम्परेचर घटता बढ़ता है, जैसे specific heat capacity of the water कितना हो जाएगा आपका 1 ग्राम कैलोरी पर डिग्री सेल्सियस, या four, uh, forty two hundred joule पर के जी, अ, जूल, अ, ये क्या बोलते हैं, specific heat capacity of the one, um, gram S is equal to one calorie, उल्टा लिख दिया मैंने, one calorie, uh, per gram degree Celsius and joule per K G, uh, degree Celsius या केल्विन, ऐसा भी इसमें। और वो आइस का होता है, अ, zero point five calorie per gram degree Celsius. और ये क्या बोलते हैं, स्टीम का स्पेसिफिक हीट जो स्टीम का होता है उसका भी zero point five calorie per gram degree Celsius. और एम एस, एम एस क्या होता है, thermal, uh, capacity, thermal capacity, right. Thermal capacity में एम एस, तो एम एस हो जाएगा delta Q by delta T, तो ये हो जाएगा calorie per, uh, degree Celsius, calorie per degree Celsius, right. तो ये है अपना थर्मल कैपेसिटीज का। और ऐसे तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कांस्टेंट होता है, लेकिन ये वाटर का जो होता है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कुछ, अ, थोड़ा स्लाइटली मतलब हायर टेम्परेचर वन परसेंट जैसा चेंजेज आते हैं। जैसे आपको वाटर का देखोगे ना, वाटर का जैसे ये वाटर का कुछ इस तरीके से, ये मान के चलो आप, अ, फिफ्टीन डिग्री, अ, टी है, डिग्री सेल्सियस, राइट। और ये स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, अ, आप calorie per gram, calorie, uh, per gram degree Celsius, right. तो ये जो, अ, मान लो ये one point zero zero water का ले रहे हैं, और ये तुम्हारा टेम्परेचर मान के चलो सौ पे ले जाओगे, हंड्रेड पे, तो ये सौ डिग्री सेल्सियस पे, अ, one point zero zero eight, one point zero zero eight ऐसा, तो ये करीब करीब आपका जो वन परसेंट मतलब आपका बढ़ रहा है, ठीक है। और आपका जैसे एक और चीज़ होता है, वाटर इक्विवेलेंट होता है, वाटर इक्विवेलेंट। तो एक्चुअली हम लोग Calorimetry के नज़र में देखा जाए तो specific heat capacity of the water हमारा एक स्टैंडर्ड हो जाता है। तो कभी-कभी क्या होता है, कोई बॉडी होता है उसका हम लोग उसी के टर्म में, अ, ये करते हैं, अ, क्या बोलते हैं, उसका स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी देखते हैं, जैसे वाटर इक्विवेलेंट, राइट। तो वाटर इक्विवेलेंट में आपका कोई बॉडी है, जैसे ये बॉडी है, इसका मास क्या है एम बी, और इसकी specific heat capacity S B. तो हम लोग इतना मतलब इसको एज ए वाटर के कॉन्स में देखते हैं कि कितना वाटर लें, जैसे एम डब्ल्यू एस डब्ल्यू, तो आपका same amount of the heat दिया जाए, यहाँ पर क्यू डेल्टा क्यू प्रोवाइड किया है, डेल्टा क्यू, तो आपका डेल्टा टी सेम रेज होना चाहिए, ठीक है, इस तरीके का। तो M B S B, S B delta T is equal to M W S W delta T, right. तो ये कैंसल, तो आपका M W water equivalent is equal to M B S B, ठीक है, एस डब्ल्यू, ये हमारा वाटर इक्विवेलेंट, ठीक है, के जी इसका यूनिट होगा, के जी यूनिट होगा, ठीक है। तो ये सब हमें डिस्कशन इसमें होता है। जैसे मान लो कि अब ये समझो आप कि, सपोज that कि heat required to raise the temperature of 1 K G of the water by 20 degree Celsius, 1 K G water को 20 डिग्री सेल्सियस से, अ, चेंज करना है, डेल्टा टी दिया हुआ है, ठीक है, और मास दिया, तो delta Q is equal to M S, delta T, तो ये 1000 इंटू 1 एंड इंटू 20, ठीक है, तो ये आपका 2 1 2 3 4, ये हो गया जूल, ठीक है। या तो आप इसको इसमें लोगे, सॉरी, ये क्या कैलोरी है ना, तो 20 कैलोरी में हो गया ना, 1, स्पेसिफिक कितना होता है, 1 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, तो 120 किलो कैलोरी, राइट, ये हो गया है ना। तो ऐसे हम लोग इसमें और भी कुछ, अ, प्रॉब्लम्स वगैरह देखते हैं अभी। और ये क्या बोलते हैं, लॉ ऑफ the Calorimetry है ना, लॉ, तो अगर आपका उसमें कोई कैलोरी, कैलोरीमीटर होता है कॉपर, इसमें कोई, तो heat loss, heat, uh, lost is equal to heat gain होता है, right, heat loss is equal to heat gain होता है। तो ये सब है, इस तरह से हम लोग इसमें डिस्कशन करते हैं। फिर आपका फेज चेंज का भी होता है, फेज चेंज, तो फेज चेंज में, अ, टेम्परेचर तो कांस्टेंट रहेगा, टेम्परेचर क्या होगा, कांस्टेंट होगा। लेटेंट हीट है ना, इसमें आता है लेटेंट हीट आता है, अ, इसमें एल वी, एल एफ और एल वी, फ्यूजन और वेपोराइजेशन, ये आइस टू क्या बोलेंगे वाटर, और ये वाटर टू वेपर है ना, वाटर टू वेपर, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, आ, delta, delta Q is equal to delta M, L F, या डेल्टा एम इज मतलब एल, तो L is equal to delta Q by delta M, joule per K G या कैलोरी पर ग्राम, राइट। जैसे L F, ice to water में 80, आ, वाटर का बोलो 80 कैलोरी पर ग्राम, ठीक है, 80 कैलोरी पर ग्राम, और एल भी 540 कैलोरी पर ग्राम, ठीक है, मतलब ये water to vapour, right, water to vapour, ठीक है।
इसमें सब ये आपका हीटिंग कर्व वगैरह वो भी डिस्कशन आता है कभी आपको, हीटिंग कर्व है ना, तो हीटिंग कर्व में भी देख लो, हीटिंग कर्व में ये हीटिंग कर्व, तो इसमें ये टेम्परेचर का जो होता है, आ, और ये जैसे ये टेम्परेचर हो गया है ना चेंज, ये, अ, हीट सप्लाई हो गया, कुछ इस तरह से है। तो ये टेम डेल्टा टी यहाँ पर चेंज हो रहा है, यहाँ पर फेज चेंज हो रहा है, राइट, टेम्परेचर कौन से डेल्टा टी चेंज हो रहा है, यहाँ पर फेज क्या हो रहा है आपका चेंज हो रहा है इस तरीके से, है ना। तो आपका पहले ये जैसे मान लीजिए कि, आ, आइस है जीरो डिग्री सेल्सियस पे, तो यहाँ पर क्या है मेल्ट हो रहा है ना, फिर आपका मेल्ट हो करके फिर यहाँ पर वेपोराइज हो रहा है, ठीक है, वेपर बन रहा है। तो इस तरीके से ये आपका टेम्परेचर कर्व है, है ना। और भी देखते हैं इसमें, जैसे कि आपको एक क्वेश्चन देखो दिया है, आ, find the amount of the, find the amount of the heat, uh, release if 1 kg steam at 1 kg steam at, uh, 200 degree Celsius, ठीक है, uh, 200, uh, is converted into, इसको कन्वर्ट किया गया है, converted into ice at, uh, minus twenty degree Celsius, ice at minus twenty degree. तो पहले इसको तुम 200 से 100 पर ले जाओगे, ठीक है, ये तो पहले 100 पर जाएगा, फिर इसको तुम ये करोगे, अ, स्टीम टू, स्टीम टू क्या वाटर, ठीक है, फिर वाटर को ले जाओगे 0 तक पर, फिर इसको आ, क्या बोलते हैं 0 से आइस ले जाओगे, फिर आइस को माइनस ट्वेंटी ले जाओगे। ये इस तरह का स्टेप बन रहा है, ठीक है। मतलब delta Q is equal to पहले तो, आ, कितना one into one by two, इसका, आ, कितना हो गया, आ, one by two, uh, into hundred plus, uh, one into five forty plus one into, uh, one by two into hundred, ठीक है। ये तो वन इंटू, अ, फाइव फोर्टी हो गया, ठीक है। और अब तो वाटर बन गया ना, तो सॉरी, तो one into one into hundred and plus one by, uh, one into eighty and plus, uh, one into one into twenty, ये आपका हो रहा है, ठीक है। ये one by two, specific heat capacity of the ice जो होता है वन बाई टू। तो ये सब सॉल्व करने पे 780 किलो कैलोरी, देखना मैंने यहाँ पर 1000 ग्राम के बदले 1, तो किलो कैलोरी में आंसर आएगा, ठीक है, राइट। तो ये हो गया आपका।
This is the amount needed, heat of the amount, uh, amount of the heat needed to convert, uh, steam at 200 Celsius to, uh, from, uh, ice, है ना, एट माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। तो ये है अपना, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग का इसमें ये Calorimetry का, अ, होता है। और भी हम लोग इसमें देखते हैं कुछ, अ, प्रॉब्लम्स वगैरह जो कि आपको, ठीक है। लॉ ऑफ द मिक्सचर तो मैंने आपको बता ही दिया इसमें, ठीक है ना। अभी कुछ क्वेश्चंस वगैरह करेंगे, ठीक है। तो लॉ ऑफ द मिक्सचर कुछ नहीं, वो तो अभी जस्ट बताया है मैंने लॉ ऑफ द मिक्सचर। जैसे ये M one S one T one M two S two T two, अब ये मिक्सचर मिक्स कर दिया, टी फाइनल, टी फाइनल जो है, ग्रेटर देन टी वन है और T final less than T two है। तो इसमें, अ, एम वन एस वन, अब ये जो है टेम्परेचर फाइनल, मतलब ये लॉस किया है, टी फाइनल ग्रेटर है, तो T one minus T final is equal to ये लॉस्ट टी फाइनल बड़ा है, और एम टू एस टू वो T final minus T two, ये होगा हीट लॉस्ट हीट गेन, ठीक है। और भी इसमें देखो, जैसे एक क्वेश्चंस दिया हुआ है, और an iron block of mass 2 kg, uh, fall from the height of 10 meter after colliding with ground loses, uh, 25% of energy to the surrounding, then find the temperature of the block raised. तो इसमें बोल रहा है कि iron block mass, iron block, iron block mass कितना दिया है बोलो, ये 2 केजी दिया हुआ है और हाइट है 10 मीटर, ये 10 मीटर से फॉल डाउन करा, तो delta U M G H, तो 2 इंटू टेन इंटू टेन, तो that will be 200, uh, joule, और उसका 25% लॉस हो रहा है, uh, मतलब उसका क्या बोलते हैं एनर्जी सराउंडिंग में, ठीक है। After colliding with the ground it loses, ground से ये कुछ लॉस हो रहा है ग्राउंड से, तो ये तो हो गया कितना 50 जूल हो गया, 50 जूल है ना। तो इसमें ये क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी दिया हुआ है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी दिया हुआ है 470 जूल पर केजी, 470। तो delta Q is equal to M S delta T, तो you know, uh, delta T is equal to delta Q by M S, तो डेल्टा क्यू तो हो गया अपना, uh, कितना इसका 50, आ, मतलब ये लॉस हो रहा है, तो पचास into two into four seventy, right, four, तो ये जीरो जीरो हो गया, तो ये फाइव बाई टू इंटू, तो ये करीब आपका इसमें देख लो, सॉल्व कर लो, ठीक है। और बाकी जैसे कि एक क्वेश्चन और करता हूँ मैं, आ, दिया हुआ है क्वेश्चंस में आपको कि the temperature of equal masses of three different liquids A B and C, ये ए बी सी आपको ये डिफरेंट, आ, लिक्विड है, राइट, डिफरेंट लिक्विड्स हैं, इनके जो टेम्परेचर दिया है ten degree fifteen, ten degree Celsius, fifteen degree Celsius और ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस, राइट। और इसमें दिया है the temperature of A and B are mixed thirteen degree, B and C mixed it is sixteen degree, तो what is the A and C, इसको मिक्स किया गया, इसको मिक्स किया गया और इसको, तो ए और बी को मिक्स किया गया है तो इसका थर्टीन डिग्री आ रहा है फाइनल, इसको बी और सी को किया गया है तो इसका आ रहा है आपका मिक्सचर सिक्सटीन डिग्री, तो इसका कितना आने वाला है, ठीक है। और तीनों लिक्विड डिफरेंट है, तो ये तो क्वेश्चन है आपका। तो ए एंड बी में देख लो, ए और बी, तो इसमें, आ, तीनों का mass three temperature of equal masses, mass same है तीनों का, M M M masses same है, और इसका स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जो होगा अलग। तो M S one final temperature कितना है इसका थर्टीन, तो thirteen minus ten is equal to M S two, तो एम एस टू और उसका पंद्रह फिफ्टीन, तो फिफ्टीन माइनस थर्टीन, तो एम तो कैंसल, तो S one three S one is equal to, two S two, तो ये एक इक्वेशन वन बन रहा है। फिर ऐसा आप उसका ले लो, आ, बी और सी का, बी एंड सी, तो बी और सी में ये उसी तरीके से मिक्स्ड कर रहे हैं, तो इसका हो जाएगा बी और सी का M, S two, sixteen minus fifteen और एम एस थ्री ये आपका, उम, फाइनली सिक्सटीन, तो ट्वेंटी माइनस सिक्सटीन, तो एम एम कसरा कट रहा है, तो sixteen fifteen, S two is equal to four S three, ठीक है, S two is equal to four S three, तो three S one, three S one is equal to two S two, right, एक minute, three S one two S two, three S one is equal to two S two और, आ, S two is equal to four S three, ठीक है, S two is equal to four S three. अब ए और सी को लो, ए और सी, ए और सी को लोगे तो वो भी देख लो, ए और सी को, तो एम मान लो theta final, S one theta minus ten and, uh, M S three, uh, twenty minus theta, ठीक है। तो इसमें आप इसको सॉल्व करोगे, ये तो एम एम तो कैंसिल हो जाएगा, तो एस वन ये थीटा माइनस टेन और S three twenty minus theta, वो रिलेशनशिप देख लेना इसमें आ रहा है, इसको एक बार वेरीफाई कर लेना आप लोग, one forty by eleven degree Celsius, right. तो इस तरह से हमारा Calorimetry मिक्सचर ही है, है ना। अब जैसे मान लो क्वेश्चंस दे रहा है कि three different liquids of different masses, specific heats and temperature are mixed with each other, what is the temperature mixture of thermal equilibrium? M one S one temperature T one, फिर M two S two T two, M three S three T three, ये सब तुम्हारा स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है। फॉर लिक्विड, लिक्विड तीन तरह का लिक्विड है, लिक्विड वन, लिक्विड टू और लिक्विड थ्री, ठीक है। तो इसमें तुमको अब क्या है कि फाइनल टेम्परेचर निकालना है, फाइनल टेम्परेचर, राइट, इक्विलिब्रियम में। तो अब इसमें क्या होगा कि मतलब फाइनली हमें तो कुछ ऐसा, अ, टोटल हीट लॉस या टोटल हीट गेन क्या है, डेल्टा क्यू तो जीरो ही है ना, माने आपस में हो रहा है लेकिन ओवरऑल तो नहीं हो रहा है। तो M one S one T minus, uh, T one plus M two S two T minus T two and plus M three S three T minus T three is equal to कितना, जीरो हो जाएगा। तो तुम्हारा इसमें T is equal to M one S one T one, M one S one T one, M two S two T two plus M three S three T three divided by M one plus M two, M one S one, M one S one, M two S two plus M three S three. Getting now, ये हो गया। तो ऐसे हम लोग इसको समझते हैं चीज़ों को। तो ये Calorimetry में प्योर प्रैक्टिस है, ठीक है, इसलिए मैं इसको आपको थोड़ा क्वेश्चंस वगैरह, ठीक है ना, जैसे कि, आ, आपको वन के जी आइस, वन के जी आइस, आ, एट माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस, वन के जी आइस जो है, और ये मतलब इसमें क्या है, हीट का अमाउंट निकालना है, हीट एच, एच मतलब heat, amount of heat, H की वैल्यू निकालनी है। तो ये पूछ रहा है कि calculate the value of the H, 1 K G ice at minus twenty degree Celsius is equal to H plus 1 K G of the water, ऐसा दिया हुआ है। 1 K G, uh, of the ice at minus twenty degree Celsius is equal to H plus, uh, 1 K G of the water, 1 K G of the water at 100 degree Celsius. तो एच की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। H means heat required to change the state of the substance, ठीक है। तो 1 के जी आइस, अब इसमें क्या हो जाएगा, पहले माइनस ट्वेंटी, तो 1 into, uh, one by two specific heat capacity of the ice कितना होगा, वन बाई टू होगा, और माइनस ट्वेंटी टू जीरो ले जाएँगे तो into twenty plus one into eighty, uh, उसको क्या बोलते हैं, अ, वन इंटू एटी एंड, अ, फिर ले जाना हम लोग को इसको 100 डिग्री सेल्सियस पर, कितना था, अ, तो ये तो अब ये हो गया one into one by two, पानी हो गया ना, वाटर बन गया अब तो, तो into one into one into hundred, ठीक है। तो इसमें अपना 190, अ, किलो कैलोरी आ रहा है, 190 किलो कैलोरी, ठीक है, क्योंकि हमने इसमें 1 के जी लिया है, ध्यान देना है। और ये इसमें मैंने स्पेसिफिकेशंस जो यूज किया 80 कैलोरी पर ग्राम, तो 1 किलो कैलोरी हो गया। तो ये आपको मतलब एच का जो वैल्यू होगा, मतलब इतना हीट क्या है, आ, उसको देना पड़ेगा, है ना। तो स्पेसिफिकली एच का जो वैल्यू हो गया minus according to equation 190 kilo calorie, right, 190 kilo calorie. तो ये हमारा इस तरह से, आ, आपको Calorimetry का जो प्रॉब्लम्स है, है ना। अब हम लोग बात करेंगे thermal expansion, thermal expansion, right. तो Thermal expansion में मतलब expansion in any body due to the heat, heat लेने देने से जो होता है उसको Thermal expansion बोलते हैं। और उसमें ये Thermal expansion जो होता है वो फोटोग्राफिक एक्सपेंशन होता है। फोटोग्राफिक मतलब ये बोलने का है कि मोलिकुलर डिसऑर्डर्स हर जगह आपका सेम डायरेक्शन में होता है। जैसे ये मान लीजिए ये कोई शीट है और मेटालिक शीट है, मेटालिक शीट, और इसमें होल है। अब ये रेडियस है, ये लेंथ है, ये ब्रेथ है। तो अगर टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो एल भी बढ़ेगा, बी भी बढ़ेगा, आर भी बढ़ेगा, ठीक है ना। ऐसा मत सोचो आप एक्सपेक्टेटली की एक्सपेक्टेशन कर रहे हो कि आर छोटा होगा, नहीं, वो भी बढ़ेगा।
तो इसमें ये डायमेंशन वाइज तीन तरह का linear expansion, linear thermal expansion, superficial, right, और volumetric expansion, alpha beta gamma. तो एक्सपांशन के चलते, सॉरी हीट के चलते जो एक्सपांशन होता है, अब से रॉड में ये एल है, टेम्परेचर टी है, फिर L plus delta L, T plus delta T, तो डेल्टा एल एवरेज वैल्यू मतलब ये, अ, L alpha L delta T, ठीक है, या ये आप ऐसा बोले अल्फा एवरेज, तो delta L L delta T, ठीक है। Change in the length, original length by change in temperature, degree Celsius inverse या केल्विन इनवर्स। और सिर्फ डिफरेंशियल लेवल पर देखें तो D L L D T. तो ऐसे हम लोग बीटा, तो delta A by A delta T और gamma delta V by V delta T, ठीक है। ये हमारा सब एक्सपेंशन का। और अगर एवरी डायरेक्शन में जो आपका एक्सपेंशन का तरीका है अगर सेम है, सिमिलर है, तो alpha by one, beta by two, gamma by three, ठीक है। अब जैसे कि तुम मान लो कोई गैस लेते हो, अब ये गैस है, अब इसमें इसको आइसोबारिकली तुम एक्सपेंड कर रहे हो, मतलब P तुम्हारा कांस्टेंट है तो गामा क्या होगा, तो ये तो है तुम्हारा गैस, तो ये तो आइडियल गैस मान के हम चलेंगे, P V equal to N R T, P अपन कांस्टेंट है तो P को छोड़ दो, D V N R D T, तो ये वन और टू, तो डिवाइड करो वन और टू को, या टू डिवाइडेड बाई वन, तो D V by V N R cancel, D T by T, तो D V by V D T one by T है, राइट। तो गामा वन बाई टी मतलब gamma inversely proportional to one by T. अगर आप इसे गामा और टी का, तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा गामा घटेगा उसका, ठीक है। तो ये सब हम लोग Thermal expansion में स्टडी करते हैं और इसका यूज है, एप्लीकेशंस वगैरह है, ठीक है। तो वो सब भी हम लोग देखेंगे कि आपको क्या-क्या इसमें, जैसे कुछ प्रॉब्लम्स के थ्रू भी देखेंगे। तो जैसे तुम्हारा ये अपना क्या बोलते हैं, सिंपल पेंडुलम, सिंपल पेंडुलम, तो इसमें T is equal to two pi under root L by G, तो T directly proportional to root L होता है। इसका fractional change one by two delta L by L होता है, और you know it is alpha delta, delta T by T, one by two alpha delta theta, delta theta हो गया change in temperature, right, change in temperature. तो ये भी बहुत यूजफुल है। ये जैसे तुम्हारा सिंपल पेंडुलम में अगर ये घड़ी स्लो और फास्ट चलती है, जब उसका फ्रैक्शनल टाइम पीरियड कुछ पता रहता है, तो लॉस और गेन जो होता है, तो one by two alpha delta theta into duration. अब कितने घंटे में लॉस निकालना है, कितना घड़ी स्लो चल रही है, स्लो और fast, slow and fast clock, है ना। तो ये तुम्हें डिस्कशन करनी होगी, राइट। तो ये ध्यान देना, ये सब जो टॉपिक्स है थोड़े मतलब कि आपको थ्योरेटिकल है, वैसा बहुत ज़्यादा इसमें मैथमेटिकल एनालिसिस की नीड नहीं है, मतलब आपका फॉर्मूला वगैरह है दिमाग में तो हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे मैं भी एक आपको फोटोग्राफिक, अ, ये कर रहा था, अ, बता रहा था, उसी टाइप का। अब ये देखिए, इसमें ये ए दिया हुआ है, ये सीट है, ये बी दिया हुआ है, और ये आपका ये डी दिया हुआ है, ठीक है, और ये सी दिया हुआ है। अब इसमें अगर डेल्टा टी बढ़ रहा है तो ए भी बढ़ेगा, बी भी बढ़ेगा, सी भी बढ़ेगा और डी भी बढ़ेगा, सब। इसको बोलते हैं हम लोग फोटोग्राफिक एक्सपेंशन, फोटोग्राफिक एक्सपेंशन। अब ये ऐसा है, ये आर वन है, are to है, ठीक है। The given figure when the temperature is increased, which of the following increases? R1, R2, R2 minus R1. अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो आर वन भी बढ़ेगा, are to भी बढ़ेगा और R two minus R one ये भी बढ़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपको, है ना। और भी कुछ इसमें हम लोग देखते हैं जो कि आपको जैसे temp-, variations of the कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह से देखेंगे। जैसे दिया what percentage change in length of 1 metre iron rod its temperature increase by 100 degree Celsius. Alpha दिया हुआ है, रॉड है, अल्फा दिया हुआ है इसका, और two into ten to the power minus five, two into ten to power minus five पर डिग्री सेल्सियस। तो परसेंटेज इंक्रीमेंट निकालना है, परसेंटेज इंक्रीमेंट निकालना है। और चेंज इन टेम्परेचर दिया हुआ है अपन, अ, इसमें चेंज इन टेम्परेचर दिया हुआ है, अ, कितना, 100 डिग्री सेल्सियस। तो delta L by L fractional change, अ, कितना हो जाएगा, अल्फा डेल्टा, तो two into ten to power minus five into ten का पावर टू, तो two into ten to the power minus three, two by thousand and into hundred percent, तो दिस इज द कैंसल, तो 0.2%, राइट, क्या हो जाएगा 0.2%, गेटिंग नाउ। तो ये हुआ। और इसमें एक तुम्हें थर्मल स्ट्रेस बहुत इंपॉर्टेंट है, thermal stress, thermal stress and strain, मतलब ये क्या है, this is the stress and stress due to expand, due to heat. जैसे सपोज फॉर एग्जांपल ये रिजिड वॉल है और इसमें तुमने रॉड लगाया, ये रिजिड वॉल है ना, अ, ये रिजिड वॉल, ठीक है, ये भी वही है आर डब्ल्यू रिजिड वॉल, और तुम इसको, अ, मतलब डेल्टा टी इंक्रीज कर रहे हो टेम्परेचर, तो एक्चुअली ये अगर फ्री एक्सपांसन नहीं हो रहा है, फ्री एक्सपांसन अपोज हो रहा है, फ्री एक्सपेंशन क्या हो रहा है, अपोज हो रहा है बाय वॉल, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, thermal stress and correspondingly thermal strain बोलते हैं। अगर ये नहीं होता ना तो ये इतना तुम्हारा बढ़ता है। तो ये जो फ्रैक्शन है ये delta L by L alpha delta theta, माने चेंज इन टेम्परेचर, इसी को बोलेंगे thermal, uh, strain T S and T stress, है ना। तो ये तुम्हारा, अ, थर्मल स्ट्रेन हो गया, ठीक है। और मान लो यंग मॉडुलस वाई है, ये एरिया तुम ए मान लो क्रॉस सेक्शनल एरिया, तो, अ, thermal stress, thermal stress Y into thermal strain, ठीक है। तो Y into alpha delta theta, और कितना दीवार पर फोर्स लगा रॉड, तो F by A is equal to Y A alpha delta theta, delta theta change in temperature, तो F is equal to, sorry, F is equal to Y A alpha delta theta, ठीक है।